हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का डाउटनट की केमिस्ट्री की क्लास में। मेरा नाम है स्वाति और चैप्टर चल रहा है आपका Carbon And Its Compounds. और इस चैप्टर में हम लोग अब तक बहुत सारी चीज़ें ख़त्म कर चुके हैं। वर्सेटाइल नेचर पढ़ लिया, एलोट्रॉप्स पढ़ लिया एंड हम लोगों ने हमारे लास्ट लेक्चर में शुरू कर दिया था कि भाई कार्बन जो है वो रिश्ते किस तरीके से बनाता है। और हमने भाई फिर पिछली क्लास से पूछना शुरू कर दिया था कार्बन से कि भाई ये रिश्ता क्या कहलाता है, ठीक है। और मैंने कमेंट सेक्शन देखा था जिसमें बहुत सारे बच्चों ने आ, मतलब लिखा है। जब मैंने पूछा था कि यार मैंने नाम भूल गई कौन था वो, आ, कार्तिक, और फिर बच्चों ने लिख दिया नायरा। सो यस, कार्तिक और नायरा वाला ही रिश्ता हम इससे पूछेंगे कार्बन से कि भाई तुम कौन सा रिश्ता कहलाते हो, ठीक है। सो जल्दी से अपनी क्लास शुरू करते हैं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने एल्केन्स और एल्कीन्स में बॉन्डिंग किस तरीके से होती है उसका थोड़ा सा आइडिया ले लिया था। आज वाली क्लास में हम लोग क्या पढ़ेंगे मैं जल्दी से आपको दिखा देती हूँ। आज की क्लास में, अच्छा उससे पहले थोड़ी सी चीज़ें अपनी तारीफ में वापस से कह देते हैं। Hello everyone, I am Swati Rathi और केमिस्ट्री टीचर, और ये भी मैं ही हूँ, ठीक है। सो जस्ट इन केस तुम लोगों को अच्छी लगी मेरी फोटो, टोटली तुम इसको एज एन इंस्पिरेशन यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, सो आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, कोवलेंट बॉन्डिंग का कंटिन्यूएशन होगा, एल्काइंस पढ़ेंगे एंड होमोलोगस सीरीज पढ़ेंगे एंड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। मतलब ऑल इन ऑल जो आज की क्लास है आपकी वो एक एंटायर पैकेज होने वाला है अगर आपको कोवलेंट बॉन्डिंग समझनी है। बस दो लेक्चर्स लगेंगे आपको कोवलेंट बॉन्डिंग समझने में, पिछले वाला लेक्चर और ये वाला लेक्चर, ठीक है। चलिए, सो जल्दी से अब अपनी क्लास हम शुरू कर देते हैं। हरिओम। सो सबसे पहले मैं चाहती हूँ कि आप लोग कुछ क्वेश्चंस का जवाब दें, ठीक है भाई। अब इतनी पढ़ाई करवाई है मैम ने तो आप लोगों को जवाब तो देना होगा ही। तो सारे के सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में जाके जवाब देंगे कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Question number one, how many electrons are involved in a double bond? Two electrons involve होते हैं, थ्री इलेक्ट्रॉन्स, वन इलेक्ट्रॉन या फिर फोर इलेक्ट्रॉन्स। टोटल में कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व होते हैं? Hurry up all of you. One electron, two electron, three electron और फोर इलेक्ट्रॉन। इजी सा क्वेश्चन है, सारे के सारे जाके कमेंट सेक्शन में जवाब लिखिएगा और मैं कमेंट सेक्शन में बता दूंगी किसने सही लिखा है और किसने गलत लिखा है। ओके, आगे चलते हैं। Question number two, Buckminster fullerene is an allotropic form of sulphur, bromine, carbon या फिर none of the above. Buckminster fullerene किस चीज का एलोट्रोपिक फॉर्म है? ब्रोमीन का, सल्फर का, कार्बन का या फिर किसका?
Hurry up all of you. मुझे चाहिए कि मेरा कमेंट सेक्शन जो है ना मेरी क्लास का वो भर जाए पूरा का पूरा, इतने ज़्यादा कमेंट्स करे हो मेरे स्टूडेंट्स ने, क्योंकि तभी तो आइडिया लगेगा कि क्या है कैसे है। ठीक है, चलें आगे बड़े फटाफट से। चल सो आगे चलते हैं। अब हम लोग देखते हैं स्टडी टिप्स। आप लोगों को नोट्स कर नोट डाउन करने हैं और जो जो चीज़ें ncert में लाइन करवाऊँ वो करनी है। क्लास में किसी भी तरह की स्पैमिंग नहीं करनी और जो भी चीज़ें आपको कहनी है, चाहे मैडम की तारीफ ही क्यों ना करनी हो, आप कमेंट सेक्शन में जाके करें। लाइव चैट में भी करें, बट लाइव चैट में अगर आप अपने डाउट्स पूछोगे तो वो मुझे दिख नहीं पाएगा, तो अगर डाउट्स पूछ रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछ लेना, क्लियर कर दूंगी मैं। ठीक है, चलिए। कल एक बच्चे ने ये डाउट पूछा था मुझसे कि मैम जो लुईस डॉट स्ट्रक्चर है और इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है क्या वो सेम रहते हैं? तो मैंने वहाँ पे भी जवाब दे दिया है और मैं बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी क्लियर करना चाहती हूँ कि यस, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर हो या लुईस स्ट्रक्चर हो, दोनों चीज़ें सेम रहती है। जैसे मेरा नाम स्वाति भी और कुछ बच्चों को पता है कि मेरा नाम चीकू भी है, तो स्वाति मैम बोलो चीकू मैम बोलो, एक ही बात है। ओके, चलो अब हम लोग पढ़ते हैं एल्काइंस के बारे में। मैंने आपको क्या बताया था कि एल्केन जो है वो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, मतलब कार्बन कार्बन के बीच हमेशा सिंगल बॉन्ड होगा। एल्कीन्स जो होते हैं वो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, मतलब कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा। एल्काइंस जो होते हैं वो भी अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, बट ये ऐसे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स हैं जिसमें कार्बन एंड कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड, तीन बॉन्ड्स लगे हुए होते हैं। तो मैं ये चीज यहाँ पर लिखती हूँ, आप सारे के सारे अपने नोट्स में नोट डाउन कर लीजिएगा। सो एल्काइंस क्या होते हैं, एक सेकेंड, एल्काइंस क्या होते हैं बेटा? Alkynes are unsaturated hydrocarbons. तो अनसैचुरेटेड मतलब मैम दो तरीके के होते हैं, ऐसे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स जिनमें कार्बन एंड कार्बन के बीच डबल बॉन्ड है, एंड ऐसे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स जिनमें कार्बन एंड कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड है। जैसे देखो कार्बन एंड कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है। ठीक है, अब ट्रिपल बॉन्ड के लिए कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व होंगे टोटल में, आप लोगों को लास्ट क्लास में मैंने सिखाया था। देख, जब एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हैं, जैसे सपोज इस एक बॉन्ड को बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट होगा। इस बीच वाले बॉन्ड को बनाने में वापस से दो इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट, इस लास्ट वाले इलेक्ट्रॉन को बनाने में दो इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट। तो टोटल में कितने इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट हुआ? छह इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्वमेंट। तो छह electrons are involved in total जब हमें एक ट्रिपल बॉन्ड बनाना होता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर मैं एक और पॉइंट लिख देती हूँ। मैंने आपको लिखवाया था ना कि स्मॉलेस्ट एल्केन कौन सा होता है। Methane is your smallest alkane, ethene is your smallest alkene. जो स्मॉलेस्ट एल्कीन होता है वो केवल दो कार्बन का होगा, एक कार्बन का एल्कीन नहीं बन सकता है क्योंकि कार्बन एंड कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होना आवश्यक है। तो एल्कीन एंड एल्काइन होने के लिए दो कार्बन कंपलसरी है, दो is the minimum number of carbon. तो अब हम इससे एक और नई चीज सीख रहे हैं कि भाई एक कार्बन का एल्केन तो हो सकता है पर एक कार्बन का एल्कीन नहीं हो सकता एंड एक कार्बन का एल्काइन नहीं हो सकता। ठीक है, तो इस तरीके से हम यहाँ लिख देंगे स्मॉलेस्ट एल्काइन कौन सा होगा आपका, इथाइन। ठीक है, फॉर्मूला भी लिख देती हूं मैं, सी टू एच टू। चलो अब इस सी टू एच टू को ड्रॉ करना सीखते हैं। आप लोगों के जस्ट इन केस एग्जाम में आ गया ड्रॉ इथाइन एंड फॉर्मूला लिख दिया सी टू एच टू। कैसे सीखेंगे हम? वापस से स्वाति मैम कैसे करती अगर मैं एग्जाम में होती? भाई देखो मुझे कुछ नहीं पता, मुझे इतना पता है कि दो कार्बन है, तो मैं क्या करूंगी, दो कार्बन लिख दूंगी नीचे, दो कार्बन लिख दूंगी। ओके, अब मुझे इतना पता है कि ये एक एल्काइन है एंड एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड्स प्रेजेंट होते हैं। एल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड्स प्रेजेंट रहते हैं कार्बन कार्बन के बीच, तो मैं कार्बन एंड कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड बना दूंगी। अब मैं इस कार्बन से पूछूंगी कि भाई तेरा रिश्ता क्या कहलाता है, तो ये कार्बन मुझे बोलेगा कि मैं ना तीन बॉन्ड्स बन, सॉरी मैं ना चार बॉन्ड्स बना सकता था, चार में से तीन तो मैंने बना लिए, बचा कितना, एक। ठीक है, तो यानी कि मैं एक और बॉन्ड बना सकता हूं, वो मैं हाइड्रोजन के साथ बना दूंगा। मैं इससे पूछूंगी कि भाई तेरा रिश्ता क्या कहलाता है, ये बोलेगा दीदी सेम सेम वही जो इसका रिश्ता कहलाता है, जो इस वाले कार्बन का। तो हम यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन बना देंगे, ऐसे आपके एल्काइंस बन जाएंगे।
आई किसी को दिक्कत कुछ भी समझने में? इजी होते हैं। अब एक बहुत ही ऐसी बड़ी गलत फहमी है जो बहुत सारे बच्चे अपने दिमाग में रखते हैं। हमें लगता है कि यार एल्केन्स ना कुछ ऐसे दिखते होंगे, सारे के सारे एल्केन्स ऐसे दिखते होंगे, सब सारे के सारे कार्बन्स के बीच में सिंगल बॉन्ड होंगे, और एल्कीन्स ऐसे दिखते होंगे सारे, और एल्काइंस सारे ऐसे दिखते होंगे। मतलब एल्केन्स में हर जगह सिंगल बॉन्ड है, एल्कीन्स में हर जगह डबल बॉन्ड है, और एल्काइंस में हर जगह ट्रिपल बॉन्ड है। क्या ये चीज ठीक है? क्या ये चीज ठीक है? इस बोर्ड पे जो मैंने ये दिए हैं ना, ये स्ट्रक्चर ड्रॉ किए हैं, ये सपोज मान के चलो तीन स्ट्रक्चर है, ए बी एंड सी। इसमें से दो ऐसे स्ट्रक्चर है विच आर एब्सोल्युटली रॉन्ग, सारे के सारे गलत स्ट्रक्चर्स है। मतलब दो ऐसे स्ट्रक्चर है विच आर टोटली रॉन्ग। तो आप मुझे बताइए कौन सा स्ट्रक्चर टोटली रॉन्ग है? A B C, B C होगा, बी ए होगा, ए सी होगा, ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है which is wrong? I will give you five seconds, करो। मैं साइड हट जाती हूँ ताकि तुम लोगों पे प्रेशर ना बने। Hurry up all of you. Side हट गई हूं मैं, करिए खुद से इस चीज को। Five four three two and one. आ गया समझ में? क्लियर है? Understood all of you? आ गया समझ में सबको? चलूं फिर मैं आगे? आया समझ में? तो इसमें से कौन से कौन से गलत हैं? बी एंड सी गलत है, क्योंकि ना एल्कीन्स में ऐसा नहीं होता है कि कार्बन कार्बन के बीच हर जगह ही डबल बॉन्ड हो, नहीं, बस किसी भी एक जगह डबल बॉन्ड होगा, बाकी सारी जगह सिंगल बॉन्ड होगा। एल्काइंस में भी ऐसा नहीं है कि सारी जगह ट्रिपल बॉन्ड होगा, नहीं, बस कहीं एक जगह होगा और बाकी सारी जगह पे सिंगल बॉन्ड होगा। ठीक है, तो करेक्ट स्ट्रक्चर कैसा होगा किसी भी एल्कीन का? करेक्ट स्ट्रक्चर ऐसा होगा, जैसे सपोज मान के चलो यहाँ पर केवल मैंने सिंगल बॉन्ड रखा, सॉरी डबल बॉन्ड रखा, बाकी जगह सिंगल हो। एंड सपोज मैंने यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड रखा और बाकी जगह सिंगल कर दिया मैंने, बाकी जगह पे मैंने सिंगल कर दिया। तो इस तरीके से करेक्ट स्ट्रक्चर होता है। अब ये ना मैं आप लोगों को और अच्छे से समझाऊंगी जब हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर समझेंगे, बट आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर अभी अपने को पढ़ना है नहीं, अभी सिर्फ हमें इस टॉपिक पे फोकस करना है, तो हम यही समझते हैं। बस ये एक मिसकंसेप्शन था बहुत सारे स्टूडेंट्स का, इसलिए मुझे इसको क्लियर करना था ही। ओके, चलिए आगे चलते हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं थोड़े बहुत क्वेश्चंस। ऑफ कोर्स क्वेश्चंस करेंगे तभी तो समझ में आएगा कि भाई पेपर में क्या करना है, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से अच्छा तो कोई और ऑप्शन हो ही नहीं सकता है। तो ये देखो, write the number of covalent bonds in propane, and हमें प्रोपेन का फॉर्मूला भी गिवन है सी थ्री एच एट। ठीक है, अब सुनो एक सेकेंड, पहले सॉल्व मत करने लग जाना, मेरी बात सुनो। सपोज तुम्हारे एग्जाम में ये क्वेश्चन आया, सपोज जो तुम लोग पेपर देने जा रहे हो उसमें ये क्वेश्चन आया that write the formula of propane. तुम्हें जमा कोई आइडिया नहीं है कैसे ड्रॉ करना है। तुम्हें सडनली हिट होता है कि स्वाति मैम ने हमें कहा था कि बस दो चीज़ों का याद रखना है कि भाई जिस भी चीज़ का सरनेम एन है, जिस भी चीज़ का सरनेम एन है, वहां पे हर एक कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड आएगा। बोला था ना कि भाई जिस भी चीज के सरनेम में एन लग जाए तो ऐसे समझ लेना कि ये एक एल्केन है, ये एक एल्केन है। एंड एल्केन में जितने भी कार्बन हो, जैसे यहाँ पे तीन कार्बन है तो तीनों कार्बन कार्बन के बीच कौन सा बॉन्ड होगा बेटा? सिंगल बॉन्ड होगा। तो ठीक है मैम, तो चलो पहला स्टेप तो हमने ये क्लियर कर दिया कि carbon single bond carbon single bond carbon, तीन कार्बन थे, तीनों कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड बना दिया। अब हर एक कार्बन से पूछते हैं क्या, क्या पूछना है हर एक कार्बन से? ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये पूछना है हमें, तो इससे पूछते हैं। ठीक है, स्टेप टू में पूछना है ये रिश्ता क्या कहलाता है। और ऐसा नहीं है कि सीरियल देखने लग जाओगे अब तुम, भरोसा नहीं है तुम लोगों का। इस कार्बन से पूछेंगे तो ये बोलेगा देखो जी मैं बना सकता था चार रिश्ते, चार में से एक रिश्ता तो मैं बना चुका हूं। रुको, चार में से एक रिश्ता तो मैं बना चुका हूं, मैं तीन नए रिश्ते और बना सकता हूं। अपना कार्बन मचा हुआ है, चार चार रिश्ते बनाता है। मैं तीन रिश्ते और बना सकता हूं, मतलब मैं तीन बॉन्ड्स और बना सकता हूं, और वो तीनों के तीनों बॉन्ड्स होंगे हमारे हाइड्रोजन के साथ। मैं इस कार्बन से पूछूंगी कि भाई तू कितने बना सकता है, तो ये बोलेगा कि मैम मैं बना सकता हूँ चार, चार में से दो मैंने ऑलरेडी बना लिए।
एक एंड दो, दो ऑलरेडी बना लिए, मतलब ये दो और बना सकेगा, किसके साथ, हाइड्रोजन के साथ। ठीक है, ये मैं इरेज कर देती हूँ कहीं तुम कंफ्यूज ना हो जाओ कि डबल बॉन्ड है। इससे पूछूंगी, ये बोलेगा same same to same same same. मैं भी चार बना सकता था, चार में से एक मैंने बना लिया, तीन और बना सकता हूँ, तो ऐसे आ जाएगा ये। So hydrogen, hydrogen and hydrogen, and this is your entire structure. But question में ये नहीं बोला है कि स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाओ, क्वेश्चन में बोला है कि number of covalent bonds count करके बताओ। तो कितने कोवेलेंट बॉन्ड्स होंगे, one two three four five six seven eight. पहले सारे कार्बन हाइड्रोजन वाले गिन लो, eight, then nine and then ten. So total ten covalent bonds बन रहे हैं हमारे इसमें। Total ten covalent bonds are possible. ठीक है, चलो जल्दी से इसको नोट डाउन करो आप लोग फटाफट से, मैं साइड हट जाती हूँ। Hurry up all of you, hurry up, शाबाश, डन। चलो आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे CBSE 2016 का। ठीक है जी, अब यहाँ पे है draw the structure of ammonia, और हमें अमोनिया का फॉर्मूला भी गिवन है। देख यार, अब तक जितनी भी बॉन्डिंग वगैरह हमने करी सारी की सारी कार्बन के साथ करी। यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट केस है पर कॉन्सेप्ट सेम रहेगा। कैसे? सबसे पहले क्या करना है, जो ऐसे कंपाउंड्स हो ना जिनमें कार्बन इन्वॉल्व ना हो, हमें आदत नहीं होती ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने की, मैं सिखाती हूँ कैसे करना है। सबसे पहली चीज, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर है सात, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स भी है सात। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी टू कॉमा पाँच, के शेल है, एल शेल है। अब नाइट्रोजन का लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाओ, एक दो तीन चार पाँच। कैसे भी बना सकते हो तुम, जरूरी नहीं तुम ऐसे भी बना सकते हो, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, मर्जी है तुम्हारी। ऐसा स्ट्रक्चर बनाओ जिसके थ्रू तुम बॉन्डिंग आसानी से दिखा सको। सपोज मैं ये स्ट्रक्चर यूज करती हूँ, इसको ड्रॉ कर दो। सो सेकेंड स्टेप इज, अच्छा अगर तुम्हें कुछ भी चीज़ क्लियर ना हो ना तो कमेंट्स में स्टेप नंबर लिखना सीधा कि मैम क्वेश्चन नंबर टू का ना स्टेप नंबर वन नहीं आया, क्वेश्चन नंबर थ्री का स्टेप नंबर थ्री नहीं आया, ऐसे, ताकि मुझे एक एग्जैक्ट आइडिया मिल जाए कि कहाँ पर फंस रहे हो तुम। Okay, so this is N ये वन टू थ्री, ठीक है। अब बात कुछ इस तरीके की है कि यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, ठीक है। अब हाइड्रोजन को कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए होते हैं अपना ड्यूप्लेट पूरा करने के लिए? हर एक हाइड्रोजन को एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा, तो हर एक हाइड्रोजन यहां पर आ जाएगा। मैं यहां पर क्यों नहीं लिख सकती? क्योंकि अगर मैंने यहां पर हाइड्रोजन लिखा है तो हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन इन दो इलेक्ट्रॉन के साथ थोड़ी ना बॉन्डिंग दिखा सकता है, क्योंकि हाइड्रोजन को तो बस एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। यहाँ पर तीन हाइड्रोजन है तो तीनों हाइड्रोजन नाइट्रोजन का एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेंगे, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे ऐसे इरेज कर देती हूँ और हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स बना देती हूँ। हाइड्रोजन का ये एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन का ये एक इलेक्ट्रॉन एंड हाइड्रोजन का ये एक इलेक्ट्रॉन, ये दोनों आपस में शेयर हो जाएंगे, ये दोनों आपस में शेयर हो जाएंगे एंड ये दोनों आपस में शेयर हो जाएंगे। अब देखो, हर एक हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट पूरा हो गया एंड नाइट्रोजन का ऑक्टेट पूरा हो गया। नाइट्रोजन को अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत थी, पांच तो इसके पास थे ही ऑलरेडी, इसको बस तीन इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत थी। और हाइड्रोजन ने, हर एक हाइड्रोजन ने अपना एक एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर कर दिया और इसका ऑक्टेट पूरा हो गया। तो बस हमने स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दिया। अब इसको इस तरीके से शो कर दो, एच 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 और यहाँ पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग में इन्वॉल्व नहीं हुए हैं तो इन्हें ऐसे दिखा देंगे हम, ठीक है। आई आई गेट इट, अगर तुम लोगों को मुश्किल हो रही है इसको करने में, that means you people are trying your best to understand this concept, ठीक है। करो इसको अच्छे से समझो। जैसे ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हुए तब ये बॉन्ड बना, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हुए तो ये बॉन्ड बना, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर हुए तो ये बॉन्ड बना। इस तरीके से बॉन्ड बन रहे हैं हमारे। Understood all of you? Time लगेगा बट हो जाएगा। वो है ना, एक मूवी थी ये जवानी है दीवानी, उसमें दीपिका पादुकोण कहती है रणबीर कपूर को कि थोड़ा समय दो सब ठीक हो जाएगा। तो उसी तरीके से समय दीजिए, सब ठीक हो जाएगा। चलिए अगला question, write the electron dot structure of ethene. And यहाँ पर भी इन्होंने इथीन का प्रॉपर स्ट्रक्चर लिख दिया है। तो इथीन का फटाफट से हम लोग अब अपना फॉर्मूला लिख लेते हैं, सॉरी स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। इथीन, इसका सरनेम क्या है?
इसका सरनेम है ईन, और मैंने तुम्हें बताया है कि जब भी अगर किसी चीज़ का सरनेम ईन है यानी कि ये एक एल्कीन है, यानी कि कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन बनाना पड़ेगा तुम्हें, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन होगा। तो बस कितने कार्बन है, दो कार्बन है तो दो कार्बन ड्रॉ करें। अच्छा, इन दोनों कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होगा, ठीक है। इस कार्बन से पूछूंगी मैं ये रिश्ता क्या कहलाता है, ये बोलेगा चार बना सकता था, दो बना दिए, दो और बना सकता हूं, बना दिए, हाइड्रोजन के साथ ही बने होंगे। ये भी बोलेगा दो और बना सकता हूं, बना दिए। ये तो है इसका बॉन्ड स्ट्रक्चर। अब सवाल में पूछा है कि इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाओ, और मैंने तुम्हें सिखाया है कि इससे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर तक कैसे पहुंचना है। तो जल्दी से बनाते हैं सब अपनी अपनी कॉपियों में। सी सी दो बॉन्ड बन रहे हैं, यानी कि टोटल में चार इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे होंगे। तो दो इलेक्ट्रॉन्स ये अपने शेयर करेगा, दो इलेक्ट्रॉन्स ये अपने शेयर करेगा। ये ऐसे जब ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स शेयर हुए तो ये वाला बॉन्ड बना, ये दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर हुए तो नीचे वाला बॉन्ड बना। शाबाश। अब कार्बन एंड हाइड्रोजन कैसे बनेगा? कार्बन अपना एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन के साथ शेयर करेगा, कार्बन अपना एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन के साथ शेयर करेगा। सिमिलरली ये वाला कार्बन इस हाइड्रोजन के साथ अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, ये वाला कार्बन इस हाइड्रोजन के साथ अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर करे। अरे भाई बन जा, अरे मान जा, मान गया, ठीक है। तो अब ये हाइड्रोजन अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर, देखो सिंगल बॉन्ड तभी बन रहा है ना जब दोनों आपस में अपना एक एक इलेक्ट्रॉन, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन गोला, हाइड्रोजन गोला, हाइड्रोजन गोला। सो ये इलेक्ट्रॉन शेयर हुए तो ये बॉन्ड बना, ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए ये बॉन्ड बना, ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए ये बॉन्ड बना, ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर हुए ये बॉन्ड बना, बन गया इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। कौन सी तोप थी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना, बन गया। कितना तो आसान है, थोड़ा मतलब मैम की चित्रकारी कमज़ोर है इसलिए थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा सा बन रहा है, पर बन गया इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। कौन से तुम्हें झंडे गाड़ने इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने में, इसको सेम डिट्टो कॉपी करना है तुमने, ये आता है तो ये बना दोगे, ये आता है तो ये बना दोगे, बस बन गई बात, ठीक है। चलिए अब आगे हम पढ़ते हैं होमोलोगस सीरीज के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, सो एक बार इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं। होमोलोगस सीरीज बेसिकली क्या होती है, जैसे हमारी फैमिली होती है, जैसे मेरी राठी फैमिली है, आपके विनय सर की वर्मा फैमिली है, हमारे जैसे बहुत सारे लोगों की अलग अलग फैमिली, जैसे किसी की खन्ना फैमिली होती है, कपूर फैमिली होती है, गुप्ता फैमिली होती है, यादव फैमिली होती है। सो, मेरी जो बहन है, ठीक है, बड़ा एग्जाम्पल, मतलब किसी काम तो आए मेरे बहन भाई, एग्जाम्पल के तौर पे ही सही। सो, मेरी जो बहन है उसका भी सरनेम क्या होगा, एंड में राठी ही होगा। विनय सर की जो बहन है उनका लास्ट में सरनेम क्या होगा, वर्मा ही होगा, क्योंकि विनय वर्मा है। उसके बाद निकिता मैम है आपकी, निकिता सिंह है वो, तो निकिता मैम जो है आपकी, अगर उनका भाई या कोई बहन होगा तो उनका लास्ट में सरनेम क्या होगा, सिंह। सो बेसिकली हम लोग जिस फैमिली को बिलोंग करते हैं, हमारा और उस फैमिली के मेंबर्स का सरनेम सेम रहता है। तो मेरी फैमिली अपने आप में क्या है, एक होमोलोगस सीरीज है। उसी तरीके से वर्मा फैमिली एक होमोलोगस सीरीज है, अनुषा मैम की कुमार फैमिली एक अलग होमोलोगस सीरीज है, सिंह फैमिली एक अलग होमोलोगस सीरीज है। उसी तरीके से हमारी केमिस्ट्री में भी होमोलोगस सीरीज होती है। Homologous series is a group of organic compounds having same functional group and same general formula. Functional group भी चीज़ों का सेम रहता है और जनरल फॉर्मूला भी सेम रहता है। अभी तक मैंने आप लोगों को फंक्शनल ग्रुप्स क्या होते हैं ये नहीं पढ़ाया है, बिकॉज ये अपने शायद सिलेबस में अभी है नहीं, डिडक्ट हो चुका है, सो इसलिए अभी आप लोगों को नहीं पढ़ाया है मैंने। बट फंक्शनल ग्रुप एक अलग से क्लास लगा के आपको समझा दूंगी। IUPAC इन फंक्शनल ग्रुप्स अलग से क्लास लगा के समझाने हैं ही, तो बाद में समझा दूंगी, बट अभी तक के लिए मान लो कि ऐसी चीज़ें जिनका सेम जनरल फॉर्मूला होता है। अब भाई ये जनरल फॉर्मूला हमें पता लगाना है, हमें केवल तीन कैटेगरीज पढ़नी है, alkane, alkene and alkyne. So we just have to read about these three category और इनका जनरल फॉर्मूला। तो मैं सबसे पहले आपको एल्केन्स का जनरल फॉर्मूला लिखाती हूँ। तो यहाँ लिखते हैं G F, this is not वो वाली G F, this is just your general formula. तो कमेंट सेक्शन में शुरू नहीं हो जाना ए ए तेरी भी जी एफ है ना, देख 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 मैम ने तेरी जी एफ का नाम लिखा, जनरल फॉर्मूला लिखा है ये। सो एल्केन्स का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N plus two, और ये टू एन प्लस टू नीचे है, यहाँ पर एन क्या है, नंबर ऑफ कार्बन। जैसे सपोज जस्ट इन केस मैं आपको कहूँ कि बेटा एक ऐसे एल्केन का फॉर्मूला मुझे लिख के बता जिसका जनरल, जिसमें बीस एल्केन हो, तो तुम क्या करोगे, कुछ नहीं, मैंने तुम्हें एन बता दिया कि एन बीस है, तो तुम क्या करोगे, सी बीस एच टू इंटू बीस प्लस में टू।
तो सी बीस एच फोर्टी टू, आपने बोला मैम हमने जनरल फॉर्मूला लिख दिया। अच्छा, मैं तुम्हें बोलूं कि मुझे एक ऐसे एल्केन का जनरल फॉर्मूला बताओ जिसमें नंबर ऑफ कार्बन सौ है, तो कर दोगे, जहां जहां पर एन है वहां पर सौ लिखो और आ जाएगा। ठीक है, अब एक और अलग तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सपोज मैं यहाँ पर लिख दूं दो कंपाउंड सी फोर एच एट और मैं यहाँ पर लिख दूं सी फोर एच टेन। मैं तुम्हें बोलूं बेटा इन दोनों में से एल्केन कौन सा है मुझे ये पता लगा के बता, तो कैसे करोगे? बहुत एक लेंदी मेथड भी है एंड एक शॉर्ट मेथड भी है, और मुझे पता है तुम लोगों को शॉर्ट मेथड जानना है, तो एक ट्रिक है। एल्केन्स में क्या होता है, हाइड्रोजन जो है ना वो कार्बन के दुगने से दो ज्यादा है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इस केस में क्या है, हाइड्रोजन आठ है, कार्बन चार है, यानी कि hydrogen is just twice of carbon, hydrogen is केवल ट्वाइस ऑफ कार्बन। यहां पे क्या है, हाइड्रोजन है दस, सो इस केस में hydrogen is twice plus two, twice plus two, twice होता आठ प्लस टू हो गया दस। सो जिस किसी भी कंपाउंड में हाइड्रोजन जो है ना वो कार्बन के दुगने से प्लस टू हो, उसको हम कह देंगे एक एल्केन। जैसे फॉर एग्जाम्पल सी फाइव एच ट्वेल्व, देख फाइव का दुगना क्या होता है दस, यहां पर है बारह। सो हाइड्रोजन जो है वो कार्बन के दुगने से दो ज्यादा है, यानी कि ये एक एल्केन है। सो ये एक स्मार्ट ट्रिक है पहचानने की कि भाई कौन सा कंपाउंड एक एल्केन है और कौन सा कंपाउंड एक एल्कीन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब एल्कीन्स का जनरल फॉर्मूला क्या होता है? एल्कीन्स का जनरल फॉर्मूला होता है सी एन एच टू एन, यानी कि एल्कीन्स में हाइड्रोजन जो है वो कार्बन का दुगना होता है। जैसे यहां पर था हाइड्रोजन जो है वो कार्बन का जस्ट दुगना था, ना ज्यादा ना कम, जस्ट दुगना, यानी कि ये यहां पर मैंने एक एल्कीन लिख दिया था और ये एक एल्केन था। ठीक है, अब जैसे अगेन यहां पर एन क्या है, नंबर ऑफ कार्बन। अब जैसे मैं यहां पे लिख दूं C six H twelve, C six H ten and C six H fourteen. अब मैं तुमसे पूछूं कि इनमें से एल्कीन कौन सा है, तो आप बोलोगे मैम जो फर्स्ट वाला है ना उसमें जितना कार्बन है उससे जस्ट दुगना हाइड्रोजन है, यानी कि ये हमारा एल्कीन है। वेरस यहाँ पर क्या है, हाइड्रोजन जो है वो इसके दुगने से दो ज्यादा है, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, यानी कि ये एक एल्केन है और मैम ये एक एल्कीन है। ये मैं अभी नेक्स्ट पार्ट में समझाऊंगी। एल्काइंस का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, C N H two N minus two, दुगने से दो कम, एल्केन का एकदम उल्टा, दुगने से दो कम। जैसे यहां पर सी सिक्स एच टेन था, छह का दुगना होता है बारह, ये है दस, यानी कि बारह से दो कम है, यानी कि ये तुम्हारा एल्काइन है। So these are some of the tricks जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा यूजफुल आएंगी अगर आप इन्हें ध्यान से समझेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, बिकॉज ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चार पांच कंपाउंड्स दे दिए जाएंगे और पूछ लेंगे कि इनमें से कौन सा एक एल्केन है, इनमें से कौन सा एक एल्कीन है, इनमें से कौन सा एक एल्काइन है। सो प्लीज़ थोड़ा दिमाग लगाना और अच्छे से जज करना, दुगना कौन है, दुगने से दो ज़्यादा कौन है, दुगने से दो कम कौन है। ठीक है, चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं इन होमोलोगस सीरीज की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स। हर एक होमोलोगस सीरीज का जो कंपाउंड है वो एक दूसरे से सी एच टू के डिफरेंस पे है। सबसे पहला पॉइंट ये, जैसे कि सपोज एल्केन्स का पहला कंपाउंड कौन सा है, मीथेन। अब मैं तुम्हें ये बोलूं कि भाई मीथेन का नेक्स्ट होमोलोग निकाल या एडजेसेंट होमोलोग। एडजेसेंट घर क्या होता है, जो बिल्कुल मेरे घर के बाद है, तो एडजेसेंट होमोलोग क्या होगा, जो बिल्कुल इसके बाद पड़ता है। तो जब भी तुम्हें एडजेसेंट होमोलोग निकालना हो, कुछ नहीं करना है, बस उससे पहले वाले में सी एच टू जोड़ देना है। इसमें एक कार्बन था, एक कार्बन तुमने दे दिया सी टू, इसमें चार हाइड्रोजन था, दो हाइड्रोजन तुमने दे दिए एच सिक्स। अब मैं तुम्हें बोलूं कि बेटा सी टू एच सिक्स का नेक्स्ट होमोलोग निकाल, कुछ नहीं, तुम ऐड कर दोगे सी एच टू। इसी तरीके से मैंने तुम्हें बोला कि बेटा इथीन है, इथीन का नेक्स्ट होमोलोग निकाल, कुछ नहीं, CH2 ऐड कर दोगे C3H6 आ जाएगा। मैं तुम्हें बोलूं C3H6 का नेक्स्ट होमोलोग निकाल, कुछ नहीं, CH2 ऐड करोगे तो नेक्स्ट होमोलोग आ जाएगा। तो पहली लाइन में केवल यही चीज लिखी है, एनी टू एडजेसेंट, एडजेसेंट मतलब साथ साथ के, जैसे ये दोनों साथ साथ के हैं, ये दोनों साथ साथ के हैं, साथ साथ के। Any two adjacent homologues differ by one carbon and two hydrogen atoms in their molecular formula. That is, any two adjacent homologues differ by a CH2 group. Clear है? The difference in the molecular masses. Molecular mass में कितने का फर्क होगा? जब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में CH2 का फर्क है तो मॉलिक्यूलर मास में भी फर्क होगा। सो मॉलिक्यूलर मास में कितना होगा ये कैसे पता लगाएंगे? इसका मॉलिक्यूलर मास निकालो, इसका मॉलिक्यूलर मास आएगा 14U। तो जब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला CH2 का फर्क है तो जितना इसका मॉलिक्यूलर मास होगा उतने मॉलिक्यूलर मास का फर्क होगा, है ना। देखो एडजेसेंट होमोलोग्स में CH2 का फर्क है, CH2 का मैंने मास निकाल लिया तो मुझे पता चल गया कि कितने मास का फर्क है। यानी कि अगर मैं बोल दूं कि CH4 का मास तुम्हें गिवन है, C2H6 का मास निकालना है तो क्या करोगे, 14 ऐड कर देना इसके मास में, C2H6 आ जाएगा। मैं तुम्हें बोलूं कि C2H6 का मास गिवन है, तुम इससे अगले का C3H8 का निकालो तो तुम क्या करोगे, 14 ऐड कर देना, ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, जितने भी कंपाउंड्स होते हैं एक होमोलोगस सीरीज के, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर होती हैं। बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं कि मैम केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर है या फिजिकल प्रॉपर्टीज, तो I am repeating again, chemical properties similar होती हैं। The members of a homologous series show a gradual change, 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 बदलाव होता है फिजिकल प्रॉपर्टीज में, ठीक है। तो जो होमोलोग्स होते हैं उनकी केमिकल प्रॉपर्टी सेम रहेगी, यानी कि एक एल्केन की जो पूरी फैमिली है, मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इन सब की केमिकल प्रॉपर्टीज सेम है, बट इन सब की फिजिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होगी, ठीक है जी। चलिए, तो आपका चैप्टर यहीं पर ही समाप्त होता है। एक बारी जल्दी से हम लोग आपके कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं जिनके आंसर्स आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जाके लिखने हैं। Which of the following is an alkane? Methene, ethane, butyne या फिर none of the above. Very easy question और मेरे बच्चों के लिए तो कुछ मुश्किल है ही नहीं, तो कर दोगे ना पक्का से? चलो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। And which is the correct general formula of alkyne? यहाँ पर मैं लिख रही हूँ C N H two N, C N H two N plus two, C N H two N minus two या C N. These are your options. आपको इनमें से बताना है कि इनमें से किस चीज़ का करेक्ट जनरल फॉर्मूला है। ठीक है, चलिए तो फिर thank you to all of you. तुम लोगों ने इतने अच्छे तरीके से बात सुनी मेरी, इतने अच्छे तरीके से पढ़ाई करी। अगर पढ़ाने के बाद अभी कोई डाउट रह गया है तो बेफिक्र कमेंट सेक्शन में चले जाना and I try my best कि आपके ऑप्शन, आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाए। ठीक है, और सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर्स मुझे पॉजिटिवली चाहिए। ओके, तो मिलते हैं आपकी अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चे लोग।